सुबह का समय नंद बाबा गौशाला में अपनी गौशाला में नंद माहराज विराजमान है आँखे बंध है बाबा ने आज ब्रह्म महुर्थ का समय सुबह 4 बज़ रहे पर पता नहीं क्या हुआ आज बाबा को बेठे बेठे नीद आ गए, सुब़ चार बज़े मतलब शनानादी कर लिया था गउशाला में गए थे, तब ही आँखे लग गए और सपने में का देखी नंद बाबा ने सपने में देखी कि एक नन्नो सो लाला जाकी आँखे बड़ी सुन्दर है जाकी मुस्कुराहट सबके चित को आकरशित कर ले ऐसी मुस्कुराहट है वो छोटो सो लाला गुंगराले बाल पतले पतले वाके होट और वो लाला की गोद में भाग करके बाबा की गोद में बैठ गए और लाला को बाबा देखे जा रहे सपने में और देखते देखते आशू निकलते जा रहा है कितनो सुंदर लाला कौन को लाला है या को नाम कहा है कहा ते आयो है यह सब सपने में चल रहा तभी सपने में ही लाला ने नंद बाबा की दाड़ी जरा लंबी थी ठाकूर जी तो कौत की है तो छोटे से लाला ने ब जैसे दाड़ी खिछी सपने में बाबा की आँख सच मुझ खुल गए दर्द होयो तो आँख खुली आँख खुली तो आप बस एकदम व्याकुल हो गए कहां गया कौन था कौन आया मेरे पास गौशाला में गुटमन गुटमन चलता चलता मनी मन सोच रहे थोड़ी देर दाड़ी और खिछवा लेते तो क्या भरक पड़ जाता कम से कब इतना सुन्दर सपना तूटता तो नहीं तब इतने में जोर से सुनन्दा भुअ आवाज लगाती भई आई बाबा अरे ओ बाबा अरे नंद बाबा सुन्द यहाँ जरह एक तो कुट बात बताऊं बाबा बोले अरे बाबरी सुबह सुबह तोकू कौन सो भूत चड़ गए हो है बुआ बोली बाबा भूत ना मोकू तेरो पूत चड़ गए हो है भूत नहीं अरे बाबा आज तक तेने जितनी गव सेवा करी आज सफल हो गए अरे बाबरी पर भयो कहा बाबा आज तक जितने ब्रहमन तुने जिमाए आज उनकी सेवा परिणाम ले आई जितनी साधु सेवा करी आज बाबा वाको फल मिल गए हो पर भयो कहा ये तो बता पर बाबरी हो गए बाबा आज तक जितनी महादेव की पूजा करी आज बाको फल मिल ना देखो ना सुनो ऐसो अधबुत चमतकार तेरे घर भयो है कहा भयो है उले बाबा तेरे आंगन में तेरे घर में छोटो सो नन्नो सो लाला भयो है पुत्र भयो है नंद बाबा ने सुनी मेरे घर पुत्र भयो है आज जो सपना देखा जो सपन देखा वो सवपन आज साकार हो गए बाबा रोक नहीं पाए अपने आग के असी बरस के बाबा आज खुशी से ठुमका लगा के नाचवे लगा